हाँ तो बच्चों बताओ क्या दिक्कत आ रही है, क्या समस्या आ रही है आप लोगों को अनसीन पैसेजेस करने में? चलो बेटा प्रिया तुम खड़ी हो जाओ, बताओ क्या दिक्कत है बेटा अनसीन पैसेज करने में?
सर, इतना लेंदी पैसेज आता है, बहुत टाइम लग जाता है सॉल्व करने में, कैसे सॉल्व करें?
ओह, ये तुम्हारी नहीं बाकी और भी बहुत सारे बच्चों की समस्या है, अभी आते हैं इस पर। तुम खड़े हो जाओ बेटा गजोधर, तुम्हारी क्या समस्या है भाई अनसीन पैसेज को लेकर?
सर, सिनोनिम्स और अपोजिट वर्ड समझ ही नहीं आते हैं।
हाँ तो यार अब वोकैब्स याद नहीं करोगे तो सिनोनिम्स एंटोनिम्स में तो दिक्कत होगी ना, लेकिन कोई बात नहीं, नहीं याद करना पड़ेगा। आज की ट्रिक मेरी समझो, जीवन भर नहीं भूलेगा। तो क्या आपकी भी इनमें से कोई समस्या है या अनसीन पैसेज करने में अगर आपको किसी भी तरीके की दिक्कत आती है, दिक्कत का सामना करना पड़ता है, तो आज की इस वीडियो में ऐसे चुटकी बजाकर अनसीन पैसेज की सारी प्रॉब्लम्स को हम खत्म करेंगे और साथ में प्रैक्टिकली आपको करके दिखाने वाले हैं कि how can you tackle a unseen passage questions in your board exam. Now come closer, तुम्हें एक सीक्रेट बताता हूं अनसीन पैसेजेस के बारे में। भाई साहब जो एग्जामिनर है ना वो आपको भर भर के नंबर देगा अगर तुम अनसीन पैसेज के आंसर्स में ये दो गलतियां नहीं करते हो तो। नंबर वन, अब तुम इतना बड़ा एग्जाम देने जा रहे हो, थोड़े तो एफर्ट्स तुम्हें लगाने पड़ेंगे। अगर तुम उन बच्चों की कैटेगरी में से हो जो आज तक अनसीन पैसेज की ही लाइन उठाकर एग्जैक्ट आंसर में लिख देते हैं, तो बंद करना पड़ेगा रे बाबा। Do not ever copy the lines of unseen passage in your answer. आपको अपना आंसर खुद फ्रेम करना पड़ेगा, बात वही रहे बट अपने लैंग्वेज में। Have you got it? Now the second one, do not add any extra information by yourself. यहां पर साण पट्टी बिल्कुल नहीं चलने वाली है। अगर आप अनसीन पैसेज में दिए गए इंफॉर्मेशन के अलावा कोई और इंफॉर्मेशन अपने से लॉजिकल कंक्लूजन निकालकर कोई इंफॉर्मेशन लिखते हो अनसीन पैसेज के आंसर में, तो आपको नंबर नहीं मिलेगा। Now video के उस हिस्से पर चलते हैं जिसके लिए आप ये पूरी वीडियो देख रहे हो। आपके स्क्रीन पर मैं 10 मिनट का टाइमर लगाऊंगा और इस 10 मिनट में हम साथ-साथ में कुछ फोड़ू ट्रिक्स, कुछ माइंड ब्लोइंग ट्रिक्स का इस्तेमाल करके पैसेज एक उठाएंगे आपके सामने और कौन सी ट्रिक्स किस तरीके से पैसेज को करोगे, सारे आंसर्स सब कुछ प्रैक्टिकली इस वीडियो में निकाल के दिखाने वाला हूं। मेरे लिए भी पैसेज बिल्कुल नया है, तुम्हारे लिए भी पैसेज बिल्कुल नया होगा। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो welcome back to the computer screen. और अब हम आगे जितने भी ट्रिक्स सीखेंगे अनसीन पैसेजेस करने का, वो हम प्रैक्टिकली इस पर्टिकुलर अनसीन पैसेज पर अप्लाई करते चलेंगे। Have you got it? और देखते हैं कि क्या हमारा आंसर मिल सकता है क्या। और ये पर्टिकुलर क्वेश्चन मैंने लेटेस्ट सैंपल पेपर से लिया है, तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि ये जो ट्रिक है ना वो सभी क्वेश्चंस में काम करेगी जो आपके बोर्ड एग्जाम में आएगा।
तो बहुत ध्यान से और बहुत दिमाग को खोलकर इस वीडियो को देखना है ना। तो चलिए, सबसे पहला काम क्या होना चाहिए, आप पैसेज देख रहे हो, पैसेज को मत पढ़ो, तुम्हारा टाइम जाता है। सबसे पहला काम क्या होना चाहिए, क्वेश्चंस पढ़ो, क्वेश्चंस पढ़ो। The first thing should to read questions. अब देखो, प्रश्न पढ़ना है और प्रश्न पढ़ने का एक तरीका होता है मेरे दोस्त, मैं आपको आगे बताता हूं। Which of the following statements best describes the author's attitude towards studying poetry. अब देखो यार, इस पाले पहला वाला जो पैसेज होता है ना, उसमें आपको एटीट्यूड, टोन या what is the meaning of the poet या what is the meaning of the author, ऐसे वाले क्वेश्चंस ज्यादा आते हैं जिसमें आपको खुद से मतलब निकालना होता है, है ना। पहला क्वेश्चन पूछ रहा है कि आपको बताना है ऑथर का एटीट्यूड कैसा है स्टडीइंग पोएट्री को लेकर, यानी पोएट्री पढ़ने को लेकर ऑथर का क्या एटीट्यूड है। यहीं पर काम आता है हमारा पहला स्टेप। हमारा पहला ट्रिक है कि find a difficult word from the question and search it in unseen passage. वहीं पर आपको अपना आंसर मिल जाएगा। तो हमने एक डिफिकल्ट वर्ड ले लिया, स्टडीइंग पोएट्री। हमारा काम है इसी वर्ड को ढूंढना, ठीक है। अब आ जाते हैं पैसेज की तरफ और यहां पर काम आता है हमारा दूसरा ट्रिक। भाई you should always use top to bottom approach while finding answers. जब भी आप unseen passage का आंसर ढूंढो, टॉप टू बॉटम अप्रोच का यूज करो, यानी पहले क्वेश्चन का आंसर पहले पैसेज में, दूसरे क्वेश्चन का आंसर उसके नीचे, तीसरे क्वेश्चन का आंसर उसके नीचे मिलेगा, लाइन से मिलेगा आंसर, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन स्टडिंग पोएट्री था। क्वेश्चन में पूछा था कि एटीट्यूड कैसा है ऑथर का पोएट्री पढ़ने को लेकर। तो चलिए देखते हैं स्टडिंग पोएट्री कहां लिखा है, यहां लिखा है, ठीक है। स्टडिंग पोएट्री वर्ड मिल गया। आगे देखते हैं स्टडिंग पोएट्री कैसा है। Can be a roller coaster ride. भाई साहब पहली लाइन में बता दिया, पोएट्री पढ़ना जैसे रोलर कोस्टर राइड लेना। रोलर कोस्टर राइड लिए हो, कभी नीचे जाता है वो, कभी ऊपर आता है। बिल्कुल ऐसे ही पोएट्री पढ़ना कैसा है, this journey is punctuated by moments of profound appreciation. कभी-कभी आपको एप्रिसिएशन मिलेगा और कभी-कभी आपको फ्रस्ट्रेशन भी होगा। जब भी आप पोएम्स पढ़ते हो, अगर पोएम समझ गए पढ़ते पढ़ते तो आपको एप्रिसिएशन फील होगा, आपको लगेगा मैं कितना अच्छा काम कर लिया हूं। और कभी-कभी आप पोएम नहीं समझ पाओगे तो आपको लगेगा मैं फ्रस्ट्रेट हो गया हूं। तो ये बिल्कुल रोलर कोस्टर राइड की तरह है, कभी आपको गम मिलेगा, कभी आपको खुशी मिलेगी। समझ गए पोएट्री पढ़ना कैसा है। अब हम इसका आंसर ढूंढते हैं, अपने क्वेश्चन नंबर वन की तरफ चलते हैं, ठीक है। देखते हैं कौन सा ऑप्शन सही बैठता है। पहला, finds poetry to be frustrating. हाँ फ्रस्ट्रेटिंग तो है। मीनिंगलेस इंडेवर, नहीं भाई ऐसा नहीं है कि पोएट्री पढ़ने से कुछ मिलता नहीं है, वो आपको एप्रिसिएशन भी देता है। अभी हम पढ़ के आए हैं ना, तो पहला वाला तो बिल्कुल नहीं होगा। दूसरा, believes that the emotional roller coaster of studying poetry is not worth the effort. क्या पोएट्री पढ़ना टाइम को खराब करने जैसा है? बिल्कुल नहीं।
ठीक है। तीसरा, recognises the challenges of studying poetry but also acknowledges the rewards it offers. देखो इसमें दोनों बात की गई है कि पोएट्री पढ़ते पढ़ते कभी आपको चैलेंजिंग भी फील होगा, कभी आप फ्रस्ट्रेट भी हो जाओगे, कभी कभी आपको रिवॉर्ड भी मिलेगा, आपको एप्रिसिएशन भी मिलेगी। तो हो गया ना रोलर कोस्टर राइड, कभी कभी चैलेंज मिलेगा, कभी कभी रिवॉर्ड मिलेगा। तो हमारा सी वाला option is our correct option. समझ पा रहे हो मेरी बात को? तो पहला क्वेश्चन मैंने जिस तरीके से सॉल्व किया बिल्कुल यही तरीका होना चाहिए। अच्छा, अभी बहुत सारे ट्रिक्स हैं मेरे दोस्त, let's move to our second question. दूसरा क्वेश्चन वही तरीका अपनाएँगे, पहले क्वेश्चन पढ़ेंगे। क्या पूछ रहा है कि what is the tone of the writer. मैंने बताया था ना ऐसे क्वेश्चंस आपको ज्यादा मिलेंगे। बोल रहा है what is the tone of the writer in the given lines from paragraph number 1। एक लाइन दी गई है नीचे आपको, इस लाइन में ऑथर का टोन कैसा है। जैसे मैं अभी टीचिंग टोन में पढ़ा रहा हूं, तुम लोग लिसनिंग टोन में हो, है ना, तुम लोग सुनने की मोड में हो। ऐसे ही ऑथर ने जब ये लाइन कही तो उसका टोन क्या था। तो सबसे पहला काम होना चाहिए, पहले तो ये लाइन ढूंढो जहां पर बोला गया है। तो देखते हैं सुडोकू वाला लाइन कहां पर है, है ना। आइए पढ़ते हैं। और मैंने बताया था कि जहां पहले क्वेश्चन का आंसर मिल गया उसके नीचे ही मिलेगा, यानी इसके नीचे ही होगा, मीनिंग के नीचे। ये देखो, ये, ये, ये सुडोकू पा गया, पा गया भाई साहब, पकड़ लो, पकड़ लो, पकड़ लो, सुडोकू मिल गया। अब इसी के आसपास आंसर रहेगा। इस लाइन को पढ़ेंगे और देखेंगे कि ऑथर क्या कहना चाहता है। The puzzlement that result from such instances can be both vexing and demotivating. कह रहा है कि भाई साहब अगर आप पोएट्री पढ़ते पढ़ते कभी फंस जाते हो ना तो आपको बहुत डिमोटिवेटिंग फील होता है। और ऑथर देखो एक बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन कह रहा है कि जो पोएम लिखने वाले होते हैं वो पोएम को इतना डिफिकल्ट बनाते हैं कि if solving a riddle, अगर हमें पहेलियां ही बुझाना होता तो हम सुडोकू खेल लेते, पोएम पढ़ने काहे आए हैं। One is led to ponder if obscurity was the goal. ये जो पैसेज लिख रहा है वो कहता है कि जो पोएट, जो पोएट्स होते हैं वो जानबूझकर अपने पोएम्स को इतना डिफिकल्ट बताते हैं, इतना डिफिकल्ट बनाते हैं कि भाई इंसान सोचता ही रह जाए। One is led to ponder, है ना। तो इस पूरे लाइन में मजाक उड़ाया जा रहा है ना भाई कि अगर आपको पोएम्स इतनी डिफिकल्ट बनानी है, इतना ही पहेलियां बुझाना है पोएम्स में, तो आप कह दो हम सुडोकू खेल लें। मजाक उड़ाना हुआ ना। तो ये कैसा टोन हुआ? ये सैटायरिकल टोन हुआ, यानी मजाक उड़ाते हुए। तो आइए इसका आंसर लिखने की कोशिश करते हैं, देखते हैं क्या करेक्ट आंसर हो सकता है इसका। 40 वर्ड्स में लिखना है। मैं आपको दो पॉइंट्स बताता हूं, इन दोनों पॉइंट्स को अपने आंसर में इंक्लूड कर देना, काम बन जाएगा आपका। क्या लिखोगे? सबसे पहले लिखोगे कि these lines suggest, these line suggest satirical tone, satirical Tone of the author. कैसा टोन है ऑथर का? सैटायरिकल टोन है, यानी मजाक उड़ाते हुए, ठीक है। अब एक चीज और तुम ऐड कर सकते हो ताकि 40 वर्ड्स हमारा कंप्लीट हो जाए। क्या कहोगे कि ऑथर, चलो इसको हम ही ले लेते हैं, he is not impressed, he is not impressed, impressed with poems having, having complex words. हमने दो बातें यहां पर लिखी, हमने दो बातें यहां पर लिखी और ये दोनों बातें इसी लाइन से रिलेटेड है। इस लाइन को बोलते हुए ऑथर का जो टोन था वो सैटायरिकल टोन था, और इस लाइन को बोलते हुए हमें ये पता चलता है कि वो इंप्रेस नहीं है। किससे नहीं इंप्रेस है? उन पोएम्स से जिनके अंदर बहुत डिफिकल्ट वर्ड्स होते हैं। क्योंकि भाई अगर इंप्रेस होता तो वो थोड़ी कहता कि अगर आपको इतना डिफिकल्ट ही पोएम लिखना है तो आप कह देते हम सुडोकू खेल लेते हैं ना। तो these two point should be included in your answer जब आप इसका आंसर फ्रेम करोगे तो, है ना। Let's move to our next question, that is question number 3। और इस वाले क्वेश्चन का एक जानदार ट्रिक आपको मैं बताता हूं। भाई Unseen passages में जब कभी भी कंप्लीट the sentences वाले क्वेश्चन आए तो उसका आंसर अपने मन से नहीं ढूंढना है, उसी पैसेज में आंसर दिया रहता है। समझ गए? कंप्लीट the sentences वाले क्वेश्चन का आंसर आप जिस लाइन से ये उठाया गया है उसी लाइन में आंसर ढूंढोगे, है ना। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, इंपॉर्टेंट लाइन ढूंढते हैं। Curl up in a ball and cry, और ढूंढते हैं कि ये पैसेज में कहां यूज हुआ है। और क्वेश्चन भी पढ़ लो पहले कि क्या पूछ रहा है। आपसे पूछ रहा है the author's use of vivid imaginary in the paragraph 3 such as curl up in a ball and cry and jump up and down with joy greatly affects the reader because. ये जो शब्द हैं ये रीडर यानी जो इसे पढ़ रहा है उसको किस तरीके से अफेक्ट करते हैं, है ना। तो पहला काम होना चाहिए इन वर्ड्स को पिक करो और इसको ढूंढो, है ना। Curl up in a ball देखो किस पैसेज में यूज हुआ है। Curl up in a ball ये हमको तो दिख गया, तुम्हें दिखा? ये देखो curl up in a ball and cry और jump up and down with joy. आगे देखो यहां पर लिखा है कि ये लाइंस क्यों यूज हुए हैं। One is left in awe of the poet's ability to convey emotion through words. जो भी इस लाइन को पढ़ेगा वो कैसे अफेक्ट होगा, लोग सरप्राइज हो जाएंगे पोएट की एबिलिटी देखकर कि पोएट शब्दों के माध्यम से कितना अच्छा अपना इमोशन एक्सप्रेस कर सकता है, है ना। तो ये पूरी लाइन हमारी आंसर होगी, लेकिन गलती मत करना, do not copy the lines of the passage directly. इसको हम अपने शब्दों में लिखेंगे। क्या लिखेंगे हम? आइए आंसर नंबर 3 की तरफ चलते हैं। आंसर नंबर 3 की तरफ हम लिख सकते हैं कि because, because reader, because reader can be surprised, Surprised by the poet's ability, ability to convey emotions, emotions through, through words. Simple सी चीज आपको लिख देनी थी, बस कंप्लीट द सेंटेंसेस वाले क्वेश्चंस में ये ट्रिक याद रखना भाई, इनके आंसर्स आगे लाइन या पीछे वाली लाइन में दिए रहते हैं ना। मैंने आगे वाली लाइन उठा ली बिल्कुल ऐसे ही। तो the authors use of vivid imaginary in the paragraph 3 such as curl up in a ball and cry, jump up and down with joy greatly affects the reader because reader can be surprised by the poet's ability to convey emotions through words. Have you got it? समझ में आ रहा है ये नहीं भाई साहब? समझ में आ रहा हो ना तो कमेंट सेक्शन में बताते चलो कि कैसा लग रहा है ये passage. Now we will be moving towards our next question, question number 4, और जिसका था इंतजार वो आखिरकार आ ही गया, सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स। नहीं याद करना है मत याद करो, बस एक ट्रिक याद रखो सिनोनिम्स एंटोनिम्स वाले में। क्या ट्रिक याद रखनी है वो हम इस क्वेश्चन को करते करते सीखेंगे। पहले इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं। The passage include some words that are opposites of each other. इस पैसेजेस में बहुत सारे ऐसे वर्ड्स हैं जो एक दूसरे के अपोजिट हैं। अब सेट ए से सेट ई तक आपको 5 सेट ऑफ अपोजिट वर्ड्स दिए हैं। आपको ढूंढना है कि कौन से दो एक दूसरे के अपोजिट्स हैं। केवल दो ही ऐसे हैं यहां पर सेट ऑफ वर्ड जो एक दूसरे के अपोजिट हैं, वही आपको ढूंढना है। पहले हम इजी वर्ड्स से स्टार्ट करते हैं, सिंपल और चैलेंजिंग। इजी है, समझ पा रहे हो, सिंपल मतलब साधारण होता है, चैलेंजिंग मतलब डिफिकल्ट होता है। इन दोनों का मतलब आप समझ पा रहे हो, ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं, तो हमें पहला सेट तो मिल गया है ना। दूसरा, दूसरा देखते हैं कि कौन से ऐसे सेट हैं जो एक दूसरे के अपोजिट हैं। इमोशन और फीलिंग बिल्कुल नहीं, दोनों का मतलब एक ही होता है। एप्रिसिएट एंड अपलॉड, दोनों का मतलब एक ही होता है। एप्रिसिएट मतलब प्रशंसा, अपलॉड मतलब तारीफ करना, तो ये भी नहीं होगा। अपोजिट ढूंढना है अपन को। अब आता है इंट्रीगुइंग एंड ऑफ पुटिंग और डेसिफेरिंग एंड इंटरप्रेटिंग, ठीक है। अब इनका मतलब ढूंढना पड़ेगा ना, तो पहले ये देखते हैं क्या ये एक दूसरे के अपोजिट है। देखो इंटरप्रेटिंग का मतलब आपको पता है, इंटरप्रेट करना मतलब निकालना, और डेसिफर का मतलब हमें नहीं पता है। हम क्या करेंगे, ढूंढेंगे कि डेसिफर वर्ड यूज कहां हुआ है। ये बहुत ध्यान से सुनना, जिस वर्ड की मीनिंग ना आए उसके लिए क्या करना है। देखते हैं डेसिफर वर्ड कहां यूज हुआ है। डेसिफर ये कहीं यूज हुआ है क्या, कहीं यूज हुआ है क्या, ये here it is decipher, ठीक है। अब देखो यहां पर क्या लिखा है कि confusing and no amount of re reading seems to help decipher the intended meaning. Decipher का मतलब निकालना, द इंटेंडेड मीनिंग मतलब जो मीनिंग हम चाहते हैं वो हम निकाल नहीं पाएंगे। तो डेसिफर का मतलब होता है निकालना, इंटरप्रेट का मतलब भी होता है मतलब निकालना। तो दोनों सेम ही वर्ड है, दोनों सिनोनिम्स हैं, ये एंटोनिम्स नहीं है। तो ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा।
एक सेट तो ये है और दूसरा सेट ऑब्वियसली एक ही बचा था तो ये होगा। इंट्रीगुइंग मतलब होता है इंटरेस्टिंग, ऑफ पुटिंग मतलब होता है बोरिंग। तो आपने देखा हमें डेसिफरिंग की मीनिंग नहीं पता थी, फिर भी हमने आंसर निकाल लिया। हमें इंट्रीगुइंग की मीनिंग नहीं पता थी, फिर भी हमने आंसर निकाल लिया ना, है ना। तो these are some tricks जो तुम यूज कर सकते हो। Let's move to our next question, that is question number fifth. आपको बोल रहा है कि कंप्लीट the sentence appropriately. फिर से कंप्लीट the sentence वाला क्वेश्चन आ गया है। याद रखना जब भी कंप्लीट the sentence वाले क्वेश्चंस आए, इनके आंसर्स हमेशा पैसेज में ही होते हैं, अगले वाले लाइन में या पिछले वाले लाइन में, ठीक है। बस आपको करना क्या है, एक वर्ड यहां से उठाओ, ढूंढो कि कहां है इसका आंसर और वहीं पे ढूंढो, ठीक है। We can say the author's tone becomes more neutral and objective when discussing weird poems compare to other types of poetry, because मतलब, मतलब ये निकल रहा है कि जब पोएम है, जो हमारा ऑथर है, ऑथर जब वो वियर्ड पोएम्स के बारे में बात करता है तो वो बहुत ही न्यूट्रल हो जाता है। न्यूट्रल मतलब न्यूट्रल तब जब आप ना इस तरफ हो ना इस तरफ हो। अभी हमें नहीं समझ में आ रहा है कैसा न्यूट्रल हो गया है, लेकिन इतना समझ में आ रहा है क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। ये हमें समझ में आ रहा है कि ऑथर्स का टोन पूछ रहा है कि ऑथर का टोन क्यों न्यूट्रल था जब वो वियर्ड पोएम्स के बारे में बात कर रहा था, because ऐसा क्यों था। अब आइए देखते हैं, एक वर्ड हमने उठा लिया वियर्ड पोएम्स, देखते हैं कहां यूज हुआ है weird poems. Weird poems, weird poems, ये देखो यहां पर यूज हुआ है वियर्ड पोएम्स। अब हमसे पूछ रहा है कि ऑथर वियर्ड पोएम्स को लेकर न्यूट्रल क्यों है, मतलब दो बातें करता है। कौन सी दो बातें हैं? देखो, these are the ones that defy categorization and leave the reader to their own devices in attempting to interpret meaning. नहीं समझ में आ रहा, कोई बात नहीं, छोड़ दो। The author's use of figurative language and unconventional imagery can create a sense of bewilderment that is either intriguing or off-putting. Regardless, the reader can appreciate the uniqueness of the work. अच्छा, इसके पहले थोड़ा देखते हैं। One is left in awe of the poet's ability to convey emotion through words. Let's not forget the downright weird poems. कैसे होते हैं ये, देखो आगे लिखा है कि भाई ये जो डाउनराइट वियर्ड पोएम्स होते हैं ये कभी-कभी आपको इंटरेस्टिंग भी लगेंगे, कभी-कभी आपको बोरिंग भी लगेंगे। तो ऑथर हमारा न्यूट्रल हो गया ना, उसने दोनों बातें कही कि जो ये पोएम्स है कभी-कभी इंटरेस्टिंग लगेंगे, कभी-कभी बोरिंग लगेंगे। तो ये दोनों तरफ नहीं है, ऐसा नहीं बोल रहा कि पोएम्स हमेशा इंटरेस्टिंग हो, ही होंगे या पोएम्स हमेशा बोरिंग ही होंगे। वो कह रहा है बोरिंग भी हो सकते हैं, इंटरेस्टिंग भी हो सकते हैं, इसलिए यहां पर नॉर्मल हो गया, न्यूट्रल हो गया, है ना। तो इसका आंसर हम क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं इसका आंसर कि because, because weird poems, because weird poems Can be, can be both, क्या क्या, interesting, interesting and off putting. बस इतना ही तो अपन को लिखना था ना। हमें कंप्लीट द सेंटेंस वाला क्वेश्चन हमने देखा, ये लाइन को ढूंढा पैसेज में कहाँ है, वहाँ से आंसर निकाल लिया कि भाई ऐसा क्यों है, न्यूट्रल क्यों हो गया है हमारा ऑथर, क्यों, क्योंकि वियर्ड पोएम्स इंटरेस्टिंग भी हो सकते हैं और बोरिंग भी हो सकते हैं, इसलिए वो न्यूट्रल है, दोनों तरफ है, है ना। Now let's move to our next question, that is question number 6। अब देखो ऐसे भी क्वेश्चंस आ सकते हैं, आपको बोल रहा है कि कैसे पोएट्री पढ़ना एक्सप्लोरिंग न्यू सिटी के बराबर है। जैसे आप किसी नए शहर जाते हो घूमने, तो कैसे नया शहर घूमना और पोएट्री पढ़ना दोनों सेम हो गया। तो यार एक चीज बताओ, जब आप किसी नए शहर जाते हो घूमने तो आप ऐसा सोचते हो ना कि मुझे नई नई चीजें मिलेंगी, आप ओपन होते हो, आप बिल्कुल चौंकते नहीं हो, आप बिल्कुल फ्रस्ट्रेट नहीं होते हो जब आप उस शहर में नई नई चीजें देखते हो, अलग-अलग रंग के लोग देखते हो। क्यों? क्योंकि तुम्हें पहले से ही एक्सपेक्टेशन है कि भाई मुझे अलग-अलग चीजें देखने को मिलेंगी। बिल्कुल ऐसा ही पोएट्री भी है। पोएट्री पढ़ना आपको, अगर आप ओपन हो, अगर आप नए वर्ड्स, नए स्टाइल को पढ़ने के लिए खुले हुए हो, तो आपको फ्रस्ट्रेशन बिल्कुल नहीं होगी। ठीक है, तो हम इसका आंसर क्या लिख सकते हैं? हम इसका आंसर लिख सकते हैं कि as, as exploring city, as exploring new city, city requires, requires openness, openness to, openness to unexpected. जैसे कि शहर घूमना आपको एक खुला रहना पड़ेगा ताकि आप अनएक्सपेक्टेड चीजें देख पाओ, एक्सपीरियंस कर पाओ। बिल्कुल ऐसे ही as exploring new city requires openness to unexpected, same poetry, poetry requires, poetry requires openness to different styles and words. जैसे एक नया शहर घूमना, आप वहाँ पर अनएक्सपेक्टेड देखने के लिए ओपन रहते हो, खुले रहते हो, अपने दिमाग को आप खोल के रखते हो कि हाँ मुझे अनएक्सपेक्टेड चीजें मिलेंगी। बिल्कुल ऐसे ही पोएट्री पढ़ना है, पोएट्री पढ़ना भी आपको इस अलग-अलग स्टाइल के लिए ओपन रहना पड़ेगा कि भाई अलग-अलग पोएट्स हैं, वो अपने अपने तरीके में लिखते हैं, मुझे बस समझना है, ये सोच कर चलना है, है ना। Have you got my answer? अच्छा, तो अगर हम सिक्स्थ क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हो तो let's move to our seventh question. अब जितने निचले वाले क्वेश्चंस है ना, इनको पैसेज में ढूंढने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी अपन को। देखो सेवेंथ क्वेश्चन क्या बोल रहा है, बोल रहा है what is the message conveyed by Hina's experience in the following case. अब देखो यहां पर बता रहा है कि हिना का, हिना के साथ एक एक्सपीरियंस हुआ है, हिना के साथ कुछ हुआ है और हिना के एक्सपीरियंस को आप इन चारों में से सेलेक्ट करके बताओ कौन सा सही है। हिना स्पेंड्स our, Hina एक लड़की है, घंटों वो एक पोएम को समझने में लगा देती है और जब उसको पोएम समझ में आती है तो उसको अपने ऊपर प्राइड फील होता है, गर्व महसूस होता है, है ना। मतलब हिना बहुत देर से पोएम समझने की कोशिश कर रही थी और जब समझ में आ जाता है तो उसको बहुत खुशी होती है, उसको बहुत गर्व होता है। अब चलिए पढ़ते हैं, only those with natural talent for poetry should engage with it. क्या जिसको बचपन से पोएट्री पढ़नी आती हो वही पोएट्री पढ़े? बिल्कुल गलत है, क्योंकि हिना ने यहां पर पहले मेहनत किया फिर उसका फल पाया, है ना। दूसरा, persistence makes studying poetry a rewarding suit. बता रहा है कि अगर आप पोएट्री पढ़ने में लगातार मेहनत करते रहोगे तो आपको इसका रिवॉर्ड जरूर मिलेगा। बिल्कुल ऐसा ही हिना ने भी किया। हिना ने घंटों बिता दिए पोएम को पढ़ने में और आखिरकार वो पोएम को समझ गई। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Persistence makes studying poetry a rewarding pursuit. ठीक है, अच्छा तो आपको सेवेंथ भी समझ में आ गया होगा। Let's move to our next question, that is question number 8। और ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। इसमें हमसे कहा है कि state whether the following lines display an example of simple, complex, emotionally charged या डाउन, डाउनराइट वियर्ड पोएम्स। आपसे कह रहा है कि ये जो पोएम दी गई है ये इन चारों में से कौन सी पोएम है। देखो सिंपल पोएम जो साधारण होती है, जिनका मतलब बहुत साफ होता है, जिनका मतलब हम एक बार में पढ़ के समझ जाएं। कॉम्प्लेक्स पोएम जिसको हमें दो बार पढ़ने की जरूरत पड़े। इमोशनली चार्ज्ड जिसको तुम 3 से 4 बार पढ़ने की जरूरत पड़े। और डाउन राइट वियर्ड पोएम जिसमें बहुत मेहनत लगती है समझने में, उसको हम डाउन राइट वियर्ड पोएम कहते हैं। तो आइए पढ़ते हैं कि ये कैसा पोएम है। The sun rises in the east, समझ में आ गया कि जो सूरज है वो ईस्ट पे उगता है। अ न्यू डे बिगिंस, जब सूरज उगता है तो नया दिन चालू हो जाता है। A fresh start, birds chirp, पक्षियां चहचहाती हैं, पूरा जो नेचर है वो ऐसा लगता है उठ जाता है, फूल खिल जाते हैं। A peaceful feeling in my heart, और ये सब देख के एक बहुत ही शांति की अनुभूति होती है। तो आप इस लाइंस को पढ़कर, ऐसा नहीं है कि दोबारा आप पढ़ोगे, आप समझ गए होगे पहली बार पढ़कर। तो ये किस वाले एग्जाम्पल हुआ? सिंपल पोएम्स का एग्जाम्पल हुआ, है ना। तो ये था हमारा unseen passage करने का तरीका। कैसा लगा आपको कि क्या हमने कोई हार्ड एंड फास्ट रूल का इस्तेमाल किया? बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल कॉमन सेंस का यूज करके हमने पैसेजेस कर लिया। सो, कैसा लगा ये वीडियो जरूर हमें कमेंट सेक्शन में बताएं। मिलते हैं आपको एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक bye bye, love you all, सत श्री अकाल, जय हिंद।